नमस्कार, मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार के लाल के बारे में। बिहार के तेज गेंदबाज मुकेश कुमार ने अपने फर्स्ट क्लास क्रिकेट का बेस्ट प्रदर्शन किया है। मुकेश कुमार द्वारा साठ रन देकर छह विकेट की बदौलत भारत ए ने दूसरे अनाधिकृत टेस्ट मैच में बांग्लादेश ए को दो सौ बावन रन पर समेट दिया। बता दें कि गोपालगंज के मुकेश कुमार ने अभी हाल ही में न्यूजीलैंड ए के खिलाफ डेब्यू किया था और ज़बरदस्त प्रदर्शन किया। उस सीरीज में भी मुकेश ने पाँच विकेट लिए थे। फिर उनका दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ खेली गई घरेलू वनडे सीरीज के लिए टीम इंडिया के स्क्वाड में शामिल किया गया था, लेकिन एक भी मैच खेलने का मौका नहीं मिल पाया। अब मुकेश ने बांग्लादेश के खिलाफ छह विकेट लेकर एक बार फिर से सनसनी मचा दी है। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि दूसरी पारी में मुकेश कितना विकेट ले पाते हैं। बांग्लादेश ए के खिलाफ दूसरे अनऑफिशियल टेस्ट मैच के पहले दिन भारत ए के तेज गेंदबाज मुकेश कुमार ने अपनी गेंदबाजी से बांग्लादेश के बल्लेबाजों को धराशायी कर दिया। बिहार के गोपालगंज के रहने वाले मुकेश कुमार का यह अब तक का सबसे बेस्ट प्रदर्शन रहा। उन्होंने चालीस रन खर्च कर छह खिलाड़ियों को पवेलियन का रास्ता दिखाया है। बिहार के लाल के इस शानदार प्रदर्शन के बाद से भारत ए टीम इस मैच में मजबूत पकड़ की ओर बढ़ती जा रही है। मैच के पहले दिन बांग्लादेश ने पहले बल्लेबाजी करते हुए अस्सी दशमलव पाँच ओवर में दो सौ बावन रन बनाए। आपको बता दें कि इस मैच में चेतेश्वर पुजारा और उमेश यादव जैसे सीनियर खिलाड़ी खेल रहे हैं। मुकेश कुमार की गेंदबाजी को अगर हम देखें तो इस मैच में उन्होंने पंद्रह दशमलव पाँच ओवर की गेंदबाजी में चालीस रन देकर छह विकेट अपने नाम कर लिए। इस दौरान उन्होंने पाँच मेडन ओवर भी फेंका। इस दौरान उनकी इकोनॉमी दो दशमलव पाँच दो की रही है। वहीं उमेश यादव ने सोलह ओवर में मात्र दो विकेट उनके हाथ लगे। वहीं पिछले मैच के शानदार गेंदबाज रहे सौरभ कुमार को पहले दिन एक भी विकेट नहीं मिल पाया। साथ ही साथ नवदीप सैनी को भी एक भी विकेट नहीं मिला। मुकेश कुमार बंगाल की ओर से घरेलू क्रिकेट खेलते हैं। मुकेश के पिता कोलकाता में टैक्सी चलाते थे। हालांकि मुकेश के पिता को बेटे का क्रिकेट खेलना अच्छा नहीं लगता था। हालांकि एक ट्रायल मैच के बाद मुकेश कुमार की किस्मत बदल गई। मुकेश कुमार को क्रिकेट में शुरुआती पहचान साल दो हज़ार आठ दो हज़ार नौ में मिली, जब वे गोपालगंज जिले से प्रतिभा की खोज नाम की एक प्रतियोगिता में भाग लिए थे, जिसमें मुकेश कुमार ने पच्चीस पच्चीस ओवर के सात मैच खेले, जिसमें उन्होंने चौंतीस विकेट अपने नाम कर लिया था। इस प्रतियोगिता से ठीक एक साल के बाद उन्हें बी सी सी आई द्वारा आयोजित होने वाले associate and the affiliate tournament में बिहार अंडर नाइनटीन की तरफ से प्रतिनिधित्व करने का मौका मिला। लेकिन उस समय बिहार में रणजी की स्थिति ठीक नहीं थी, यानी कि रणजी नहीं चल रहा था बिहार में। ऐसे में बिहार में क्रिकेट में आगे का भविष्य ठीक नहीं था। ऐसे में मुकेश ने अपने पापा के साथ कोलकाता में रहने का फैसला कर लिया। बंगाल में रहते हुए उन्होंने अपनी बी ए की पढ़ाई पूरी की। उन्होंने पश्चिम बंगाल की टीम से रणजी खेलने का मौका मिला, जहां उनका शानदार प्रदर्शन रहा। उसी प्रदर्शन का नतीजा हुआ कि उन्हें न्यूजीलैंड ए के खिलाफ खेलने का मौका मिला।
मुकेश ने न्यूजीलैंड ए के खिलाफ शानदार प्रदर्शन किया। उन्होंने इस सीरीज में एक बार पाँच विकेट लिए। मुकेश ने तीस फर्स्ट क्लास क्रिकेट में एक सौ नौ विकेट अपने नाम कर चुके हैं। फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेलते हुए मुकेश कुमार ने पांच बार पारी में पांच विकेट लिया है। पश्चिम बंगाल की तरफ से रणजी में खेलते हुए उन्होंने शानदार प्रदर्शन किया। मुकेश न्यूजीलैंड ए के खिलाफ सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाजों की लिस्ट में भी शामिल हुए थे। वहीं पश्चिम बंगाल के लिए लगातार दो सीजन में रणजी खेलते हुए उन्होंने तीस विकेट अपने नाम किए हैं, जिसके बाद से चयनकर्ताओं की नज़र में वे आने लगे। अब वे बांग्लादेश ए के खिलाफ खेले जा रहे मैच में अपना बेस्ट प्रदर्शन दे रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं कि बिहार का यह सितारा बहुत ही जल्द भारतीय टीम में जगमगाता हुआ दिखेगा। अपनी धारदार गेंदबाजों से भारत के साथ साथ भारतीय टीम के चयनकर्ताओं को भी प्रभावित करेगा और विरोधियों की विकेटें झटकाता हुआ दिखेगा। तो ये थी मुकेश कुमार से जुड़ी हुई खबर। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।